नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का शिक्षक भर्ती परीक्षा में पश्चिमी राजस्थान ही नहीं अपितु पूरे राजस्थान के सर्वश्रेष्ठ संस्थान सक्सेस पॉइंट में। आज आप लोगों को एक बहुत ही जरूरी सूचना देने के लिए मैं उपस्थित हुआ हूं कि एक काफी लंबे समय से एक डिमांड आ रही थी विद्यार्थियों के द्वारा कि सक्सेस पॉइंट टीम के द्वारा एक ऑफलाइन बैच स्टार्ट किया जाए। तो उसी कड़ी के अंदर सक्सेस पॉइंट संस्थान स्टार्ट करने जा रहा है Pre BSTC, जिसे शिक्षक भर्ती परीक्षा की प्राथमिक सीढ़ी भी कहा जाता है, उसका एक ऑफलाइन बैच जो कि स्टार्ट होने वाला है 16 अप्रैल को। 16 अप्रैल को एक सेमिनार के माध्यम से पूरी सक्सेस पॉइंट टीम के द्वारा आपको जो Pre BSTC पीटीटी का एग्जाम है उसके पैटर्न से और उसके सिलेबस से अवगत करवाया जाएगा। और सबसे खास बात यह है कि वही टीम जिसने शिक्षक भर्ती परीक्षा में सैकड़ों नहीं अपितु हजारों रिजल्ट दिए हैं, वही टीम आप लोगों को पढ़ाने वाली है इस बैच में। 16 अप्रैल को दोपहर 3 बजे इसका सेमिनार होने वाला है। उसके माध्यम से फैकल्टी के द्वारा पैटर्न और उनके सिलेबस से आप लोगों को अवगत करवाया जाएगा। और रेगुलर क्लासेज आप लोगों के स्टार्ट की जाएगी 17 अप्रैल से। और अगर हम बात करते हैं सक्सेस पॉइंट के रिजल्ट की, तो अब ये कहना अतिशयोक्ति ही होगी कि सक्सेस पॉइंट शिक्षक भर्ती परीक्षा में कोई विद्यार्थी परिचित ना हो, चाहे वो टेस्ट सीरीज के माध्यम से हो, चाहे वो ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से हो। तो ये सक्सेस पॉइंट का रिजल्ट है। लगभग लगभग अगर बात की जाए तो 600 से ज्यादा विद्यार्थी पिछली भर्ती परीक्षा में चयनित हुए थे और सम्मान समारोह में आपने उन्हें देख भी लिया होगा। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं मुख्यतः हमारे इस बैच की, तो जो Pre BSTC का एग्जाम रहता है स्टूडेंट आप सभी का, उसका पैटर्न इस प्रकार का रहता है कि आप लोगों के चार स्प्लिट में या चार हिस्सों में डिवाइड रहता है पूरा पैटर्न, जिसमें आप लोगों के मेंटल एबिलिटी के यानी कि रीजनिंग के 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मार्किंग रहती है आपके 150 अंकों की। यानी हम ये भी बोल सकते हैं कि एक क्वेश्चन रहता है 3 अंकों का, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, कहा गया है राजस्थान की सामान्य जानकारी, यानी कि राजस्थान के रिलेवेंट जो बेसिक चीजें हैं जिसमें हिस्ट्री से रिलेटेड, कल्चर से रिलेटेड, Geography से रिलेटेड और पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि राजस्थान से संबंधित हो, उनका वेटेज भी 50 क्वेश्चन का रहेगा, मार्किंग रहेगी 150 मार्क्स की। और शिक्षण योग्यता जो कि कहीं ना कहीं आपके Psychology से संबंधित ही माना जा सकता है, उसके भी आपके इस भर्ती परीक्षा में 50 क्वेश्चन रहते हैं और 150 अंकों का इसका वेटेज रहेगा। वीरेंद्र जी के द्वारा ये सब्जेक्ट आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया जाएगा।
और Psychology में आपके बड़े भाई बहन कहीं ना कहीं सर से पढ़े हुए भी हैं, तो यहाँ भी आपको बहुत बेहतरीन तरीके से सर के द्वारा पढ़ाया जाएगा। और अगर हम लैंग्वेज की बात करते हैं तो अंग्रेजी और हिंदी या संस्कृत जो भी आप इन दोनों में से एक चूज करते हो, इंग्लिश का वेटेज थोड़ा सा कम रहेगा, 20 अंकों का, 20 क्वेश्चन का 60 अंकों का। और उसके अलावा अगर हम बात करते हैं आप लोगों के, तो यहाँ वेटेज रहेगा हिंदी या संस्कृत का 30 क्वेश्चन का, मार्किंग रहेगी 90 अंक। प्रशांत जी सर और दीपक जी के द्वारा कंटिन्यू पढ़ाया जा रहा है काफी लंबे समय से, वही टीम आपको यहां भी पढ़ाने वाली है। तो ये एग्जाम का पैटर्न रहेगा आपके Pre BSTC का। और अगर हम बात करते हैं इसके सिलेबस की, तो देखिए रीजनिंग की बात करें तो देखिए इतना ज्यादा सिलेबस उन्होंने नहीं दिया है, लेकिन मैं आपको यही बोलूंगा कंप्लीट आपके verbal and non verbal reasoning पूछी जाती है। यहां हम बिल्कुल बेसिक से एडवांस स्तर की रीजनिंग पढ़ेंगे और रीजनिंग वाला जो पोर्शन होगा वो मेरे द्वारा ही सभी विद्यार्थियों को पढ़ाया जाएगा। उसके बाद राजस्थान की सामान्य जानकारी के अंदर ऐतिहासिक पक्ष, राजनीतिक पक्ष यानी पॉलिटी से संबंधित एस्पेक्ट भी पूछे जाएंगे, कल्चर और उसके अलावा साहित्य पक्ष, आर्थिक पक्ष, भौगोलिक पक्ष, लोक जीवन, सामाजिक पक्ष और पर्यटन पक्ष। यानी कि अगर बोला जाए साफ तौर पर तो इसमें राजस्थान से संबंधित ऑलमोस्ट सभी चीजें आप लोगों के पूछी जाएगी और जो बेहतरीन टीम है सक्सेस पॉइंट की उसके द्वारा ये सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ाए जाएंगे। और शिक्षण अभिव्यक्ति के अंदर आप लोगों के ऑलमोस्ट सब दिया हुआ ही है, एवोल्यूशन से लेकर ऑलमोस्ट सभी चीजें हैं। लैंग्वेज की अगर बात की जाए तो इंग्लिश के अंदर आपके नरेशन है, एरर्स है, यानी कि पार्ट ऑफ स्पीच का पूरा का पूरा हिस्सा रहने वाला है। वोकेबलरी भी अच्छी खासी है जिसमें आपके synonym, antonym, one word substitution और स्पेलिंग एरर रहने वाले हैं। और हिंदी या संस्कृत जो भी आप चूज करते हैं इसमें ग्रामेटिकल पोर्शन आपके ऑलमोस्ट पूरा रहने वाला है, कुछ एक दो टॉपिक को छोड़कर। तो ये सिलेबस रहने वाला है विद्यार्थियों आपके Pre BSTC का। फिर अगर हम उसके बाद बात करते हैं थोड़ा बहुत पीटीटी की, जो कि 4 ईयर प्रोग्राम या 2 ईयर प्रोग्राम जो भी आप चूज करते हैं उसके अंदर मेंटल एबिलिटी के 50 क्वेश्चन, वही सेम पैटर्न, और 50 क्वेश्चन रहेंगे आपके टीचिंग एटीट्यूड या एप्टीट्यूड के, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन रहने वाले हैं और और लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी के, जो भी लैंग्वेज आप चूज करते हैं उसके 50 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। और ये रहेगा वेटेज पूरा 200 क्वेश्चन रहेंगे 600 अंकों के। और सबसे अच्छी चीज क्या है, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पेपर टाइमिंग आपके राजस्थान पीटीटी भर्ती परीक्षा के प्रश्न पत्र में 200 प्रश्न होंगे, 600 अंकों के, टाइमिंग रहने वाली है 3 घंटे की, यानी ऑलमोस्ट वही चीजें हैं सारी।
बेहतरीन बात है, तीन घंटे का पेपर होगा। तो हमारी टीम के द्वारा आप लोगों को यह भी सिखाया जाएगा कि एक निश्चित समय में आप पूरे पैटर्न को, पूरी परीक्षा को किस प्रकार अटेम्प्ट करें और जो एक एक चीजें होगी, इसके पॉइंट होंगे, वो आप लोगों को अच्छे से बता दिए जाएंगे। फिर उसके बाद हम थोड़ा सा आगे की ओर चलते हैं तो ये इनका सिलेबस रहेगा ऑलमोस्ट। और रही बात सिलेबस की, तो स्टूडेंट आप लोगों को सेमिनार के दिन कंप्लीट डिटेल दे दी जाएगी। ये शॉर्ट एंड स्वीट क्लास केवल आप सभी विद्यार्थियों को सूचना देने के पर्पज से थी कि सक्सेस पॉइंट टीम के द्वारा 16 अप्रैल को एक सेमिनार आयोजित किया जा रहा है, जिसके अंदर Pre BSTC और पीटीटी परीक्षा संबंधी विषयों पे चर्चा की जाएगी हमारी टीम के द्वारा। और उसके बाद में क्या टाइमिंग रहेगी, क्या पैटर्न रहेगा, वो सारी की सारी चीजें आप लोगों को बता दी जाएगी, उनसे आपको अवगत करा दिया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थियों को आगामी जो सूचना होगी मैं जल्द ही लेकर उपस्थित रहूंगा बैच के बारे में। तब तक आप सभी विद्यार्थी मन लगाकर अच्छे तरीके से अपनी तैयारी को अनवरत जारी रखें। और उससे के अलावा आगामी समय में जो बैच हैं, फाउंडेशन बैच है, आरएसएसआई के बैच की बात करें या शिक्षक भर्ती परीक्षा और REET की बात करें, तो आगामी समय में इनकी सूचना से भी आप लोगों को अवगत करवा दिया जाएगा। तो मिलते हैं आप सभी विद्यार्थियों से एक नई सूचना के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।